दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह बिना माइक के कुछ ऐसी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए तीन ऐसे वॉइस रिकॉर्डिंग ऐप लाया हूँ जिसकी मदद से आपकी वॉइस भी शानदार रिकॉर्ड होगी बिना माइक के। और तो और आप सभी को इन सारे ऐप में नॉइस रिडक्शन जैसा फीचर भी देखने को मिल जाएगा जिसकी मदद से आपकी बैकग्राउंड नॉइस पूरी की पूरी रिमूव हो जाएगी। और ये सभी ऐप प्ले स्टोर पर आप सभी को बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे और इनकी रेटिंग भी बहुत अच्छी खासी है। और सभी एप्लीकेशन में आप स्टूडियो ऑडियो और मोनो ऑडियो दोनों ही रिकॉर्ड कर सकते हो। और इन सभी ऑडियो रिकॉर्डिंग ऐप का इंटरफेस भी बहुत ज्यादा सिंपल है। और अगर दोस्तों आप सभी को वॉइस एडिटिंग भी सीखना है तो मुझे कमेंट में बता देना, मैं आप सभी के लिए वॉइस एडिटिंग की एक डिटेल वीडियो भी ले आऊंगा। तो चलिए फिर वीडियो को लंबी करें, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले वाले ऑडियो रिकॉर्डिंग ऐप की बात करें तो उसका नाम है ऑडियो लैब, जिसकी रेटिंग की बात करें तो फोर पॉइंट फाइव रेटिंग मिल जाती है और दस मिलियन से ज्यादा इसके डाउनलोड्स है। तो अब इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें ऑडियो रिकॉर्डिंग के साथ में आप सभी को टेक्स्ट टू स्क्रिप्ट जैसे शानदार फीचर भी मिल जाता है, जिसमें कि आप अपनी स्क्रिप्ट को डालोगे तो आपको ऑडियो बनी बनाई मिल जाएगी। तो अब इसके मेन फीचर यानी कि इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग को देखते हैं। तो अब आप ऑडियो रिकॉर्डिंग वाले फीचर्स में जैसे क्लिक करोगे तो आपसे ऑडियो का नाम मांगा जाएगा। तो इसमें आप सभी को जो भी अपनी ऑडियो का नाम रखना है तो वो लिख देना है। इसके बाद थर्ड वाले फीचर्स में अगर आपके पास में माइक है तो इसको माइक में सेट कर लेना है, अगर आपके पास में माइक नहीं है तो इसे डिफॉल्ट ही रहने देना है। तो फिर इसके बाद आप सभी को नीचे चैनल्स दिख जाएगा, तो अच्छी वॉइस के लिए आप सभी को इसको स्टेरियो में ही रहने देना है। अब दोस्तों फोर्थ वाले ऑप्शन में आप सभी को ऑडियो को सिंपल रेट देखने को मिल जाएगा, तो इसे सबसे हाई वाले में रहने देना है। फिर आप सभी को नीचे में ऑडियो को फॉर्मेट देखने के लिए मिल जाएगा। फिर इसके बाद आप जैसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको नॉइस कैंसिलेशन और इको कैंसिलेशन जैसे ढेर सारे फीचर देखने के लिए मिल जाएंगे। फिर सेटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद आप सभी को स्टार्ट पर क्लिक कर लेना है। फिर आप सभी को ऑडियो को रिकॉर्ड करने के लिए बीच वाले बटन पर क्लिक करना है। बीच वाले बटन पर क्लिक करने के बाद ऑडियो रिकॉर्ड होने लग जाएगी। अब आप सभी को ऑडियो रिकॉर्डिंग रोकने के लिए पुश वाले निशान पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी ऑडियो रिकॉर्ड होना बंद हो जाएगी। अब आप सभी को वॉइस से खराब वाले पार्ट को निकालने के लिए कैंची वाले निशान पर क्लिक करना है। इसके बाद यह स्लाइडर को खराब वाले पार्ट पर लाकर डिलीट वाले निशान पर क्लिक कर कर उस पार्ट को आप डिलीट कर सकते हो। अब इसके बाद आप सभी को ऑडियो को सेव करने के लिए सेव वाले निशान पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपकी ऑडियो सेव हो जाएगी। तो अब सेकंड वाले ऑडियो रिकॉर्डिंग ऐप की बात करें तो उसका नाम है लेक्सेस ऑडियो एडिटर ऐप और इसकी रेटिंग की बात करें तो रेटिंग भी आपको फोर पॉइंट फोर मिल जाती है और इसके टेन मिलियन से ज्यादा डाउनलोड्स हैं। तो अब इसके इंटरफेस की बात करें तो इसका इंटरफेस भी बहुत ज्यादा सिंपल है और वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली आप सभी को रिकॉर्ड वाले बटन पर क्लिक करना है और रिकॉर्डिंग रोकने के लिए सिंपली आप सभी को ये डब्बे वाले बटन पर क्लिक कर देना है, आपकी रिकॉर्डिंग रुक जाएगी। अब दोस्तों इस ऐप की फीचर्स की बात करें तो इसमें नॉइस रिडक्शन जैसे आप सभी को ढेर सारे फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं। अब तीसरे नंबर की ऑडियो रिकॉर्डिंग ऐप की बात करें तो उसका नाम है एम पी थ्री रिकॉर्डर, जिसकी रेटिंग की बात करें तो फोर पॉइंट फाइव रेटिंग मिल जाती है और इसके एक मिलियन से ज्यादा डाउनलोड्स है। अब इसके इंटरफेस की बात करें तो आप सभी को सिंपल सा इंटरफेस मिल जाता है और माइक वाले निशान पर क्लिक कर कर आप अपनी रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर सकते हो। अब इसकी सेटिंग्स की बात करें तो सबसे पहले आप सभी को ऑडियो सोर्स मिल जाता है, जैसे कि आपके पास में माइक है तो इसको माइक में आप सिलेक्ट कर सकते हो, वैसे भी ये डिफॉल्ट माइक में ही रहता है। फिर इसके बाद आप सभी को ऑडियो चैनल को स्टेरियो में रहने देना है, जिससे आपकी ऑडियो और भी ज़्यादा शानदार आएगी। फिर इसके बाद ऑडियो की क्वालिटी के लिए आप सभी को ऑडियो सिंपल रेट मिल जाएगा, जिसको हाई में रखकर आप अपनी ऑडियो क्वालिटी को शानदार बना सकते हो। फिर आप सभी को ऑडियो सिंपल रेट के नीचे ऑडियो बिट रेट मिल जाएगा, यानी कि ऑडियो की क्वालिटी मिल जाएगी। तो इसको आप सभी को सबसे हाई यानी कि तीन सौ बीस पी में रख लेना है। अब दोस्तों आप सभी को ये वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अपन मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।